अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मलिक हमज़ा है और आप देख रहे हैं मेरे YouTube Channel Mustaqeem Properties। आज आपका भाई लेकर आया आपके लिए एक विज़िट bagh e iram का। इस कॉलोनी की बुनियाद कुछ चंद ऑफिसर्स थे, बैंकर्स थे और आर्मी ऑफिसर्स थे। उन्होंने इसकी सोसाइटी की बुनियाद रखी। फिर इसका नाम दिया गया OFFICERSANDEXECUTIVES HOUSING SOCIETY। तो बाद में ये bagh e iram SOCIETY कर दिया गया। इसके बैक साइड पे हलोकी गार्डन है और एक साइड पे khayban e amin है और एक साइड पे रिंग रोड है। इसका अगर लीगली स्टेटस चेक किया जाए तो ये एल डी अप्रूव सोसाइटी है, कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी है। अगर जिस भाई ने बैंक लोन यहाँ लेना है तो उसका ईजिली बैंक लोन हो सकता है, बैंक फाइनेंस हो सकता है, क्योंकि कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की वजह से। कॉलोनी काफ़ी छोटी सी है और तकरीबन इसमें 970 के करीब प्लॉट्स होंगे। रिहाइश के लिए काफ़ी बेहतरीन है क्योंकि हर तरफ से एज अ गेटेड कम्युनिटी यहाँ पे है सारी। इस कॉलोनी काफ़ी अच्छी बात यह है कि इन्होंने कमर्शियल सारा मेन पे दिया हुआ है। मेन से मुराद ये कि फेसिंग रिंग रोड। अक्सर सोसाइटीज़ के अंदर ये होता है कि जहाँ रिहायशी प्लॉट्स होते हैं लोग वहीं पे कमर्शियल इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, लेकिन इन इस सोसाइटी के अंदर ऐसा नहीं है। चूँकि ये एक कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी है तो यहाँ पे भी एक यूनियन बनी हुई है जो कि इसकी देखभाल कर रही है। khayban e amin का हमने सी ब्लॉक क्रॉस किया, हमारे राइट साइड पे khayban e amin का ब्रॉडवे कमर्शियल जा रहा है और लेफ़्ट साइड पे प्राइवेट लैंड है। और बिल्कुल सामने आप जो देख रहे हैं जो आबादी है जहाँ घर बन रहे हैं या घर बना हुआ है वो सारा bagh e iram SOCIETY है। हमारे YouTube Channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। इस कॉलोनी में हम इंटर हो चुके हैं। लेफ़्ट और राइट साइड पे सारे रिहायशी प्लॉट्स हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डेली कोई ना कोई नया घर स्टार्ट होने जा रहा है। ये इसकी सामने चेक पोस्ट है और सारा ये bagh e iram SOCIETY है। रोड्स यहाँ पे मिनिमम 40 फीट की रोड्स हैं। लेफ़्ट साइड पे जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं वो मस्जिद बन रही है वहाँ पे। यहाँ पे अगर सिक्योरिटी की बात की जाए तो सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी है। अक्सर आप देखेंगे यहाँ पे गार्ड्स पेट्रोलिंग करते हुए नज़र आएंगे आपको। यहाँ पे अगर रोड्स की बात की जाए तो यहाँ पे मिनिमम 40 फीट रोड है, उसके बाद 60 फीट रोड है और उसके बाद 150 फीट रोड है। जिस रोड पे हम मौजूद हैं ये 60 फीट रोड है। लेफ़्ट और राइट साइड पे आप देख सकते हैं ये 150 फीट रोड है और यहाँ से हम लेफ़्ट होके 150 फीट रोड के ऊपर इंटर हो जाएंगे। ये है इसकी मेन बुलेवर्ड 150 फीट रोड की। लेफ़्ट साइड पे हमारे 10 मरला के प्लॉट्स हैं और राइट साइड पे हमारे कनाल के प्लॉट्स हैं। इन्होंने कनाल के प्लॉट्स ज़्यादातर मेन रोड के ऊपर रखे हैं। इसकी 150 फीट रोड है, ये सीधी dha को टच करती है। कल को, अभी तो फ़िलहाल उन्होंने आगे बाउंड्री वॉल हुई हुई है, अगर कल को रास्ता खुलेगा तो यहाँ से dha इंटरकनेक्टेड हो जाएगा। यहाँ पे अगर प्लॉट्स कैटेगरी की बात की जाए तो यहाँ पे 3 मरला, 5 मरला, 7 मरला, दस मरला और कनाल के रिहायशी प्लॉट्स हैं। यहाँ पे तीन बड़े पार्क्स हैं, एक ग्यारह कनाल का है और एक तेरह कनाल का है और इसके अलावा एक फोर्टी फोर कनाल का है पार्क्स हैं। तीनों पार्क डेवलप हैं। मस्जिद अंडर कंस्ट्रक्शन है, वो भी तकरीबन मुकम्मल होने वाली, इंशाल्लाह इसी साल मुकम्मल हो जाएगी। रिहाइश के लिए काफ़ी अच्छी कम्युनिटी है, यहाँ पे रहा जा सकता है। अगर आप यहाँ प्लॉट ख़रीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं तो आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आ रहा है और zero three double two nine one three one double nine six है। कॉलोनी के नज़दीक khayban e amin, D H A Rahbar, lake city को भी हम डील करते हैं। अगर आप वहाँ भी ख़रीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं तो आप उस हवाले से भी हमें राब्ता कर सकते हैं। ये है इस कॉलोनी का राउंड अबाउट। लेफ़्ट साइड पे भी हमारे कनाल के प्लॉट है। बिल्कुल सामने जो रोड जा रही है ये सीधा रिंग रोड को टच कर रही है। यहाँ से लेफ़्ट हो के हम सीधा पाँच मरला, तीन मरला और सात मरला की कैटेगरी में आ जाएंगे। फ़िलहाल हमारे लेफ़्ट साइड पे भी, राइट साइड पे भी साढ़े दस मरला के प्लॉट्स हैं। लेफ़्ट साइड पे शुरू में दस मरला आते हैं, लेकिन जिस तरह हम आगे जाते जाएंगे तो सात मरला की कैटेगरी स्टार्ट हो जाएगी। राइट साइड पे हमारे पार्क आ जाएगा जो कि तकरीबन 43 कनाल के ऊपर मुश्तमिल है। जहाँ पे ये ईंटें रखी हुई हैं लेफ़्ट साइड पे हमारी सारी पाँच मरले कैटेगरी है और उसके आगे जाके तीन मरले कैटेगरी है। ये इसका सामने काफ़ी बड़ा मेन पार्क है जिसके अंदर क्रिकेट पिच भी बनी हुई है और इसमें वॉकिंग ट्रैक भी बन रहा है। ये सोसाइटी रिहाइश के लिए बेहतरीन है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं यहाँ पे तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, सेल के लिए भी, परचेज़ के लिए भी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस किया करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक मिलती रहें। लेफ़्ट साइड पे साढ़े पाँच मरला के प्लॉट्स हैं, फोर्टी फीट की रोड है और बिल्कुल सामने जो आप देख रहे हैं ये एक इंडोर क्रिकेट स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स बन रहा है।